किसान मित्रों का जोरदार स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Infotech farming leader में। किसान मित्रों, दिनांक के 5 मार्च 2022 वार शनिवार, समय हुआ है दो बज के तीस मिनट। बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मंडी इंदौर की चौइत्रा मंडी। इंदौर की चौइत्रा मंडी में कितनी आवक देखने को मिली है तीनों जिनसों की, क्या रेट निकल कर आया है तीनों जिनसों का, और इन दोनों विषयों में हम चर्चा करेंगे। और एक विषय और है कि प्याज में कितना मंदीवाड़ा है, उस विषय में भी आपको जानकारी दी जाएगी। किसान मित्रों, इस वीडियो के माध्यम से आपको संपूर्ण सटीक विश्वसनीय जानकारी उपलब्ध करवाई जा रही है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो हमारे और किसान दाताओं तक, अन्नदाताओं तक इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा फेसबुक के माध्यम से या व्हाट्सएप के माध्यम से। आपसे दोनों हाथ जोड़कर निवेदन है, अगर चैनल में पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब करके लाल कलर की घंटी का बटन दबा लीजिएगा, ताकि जो हमारे आने वाले वीडियो है उनके नोटिफिकेशन आप, आप तक समय से पहुँच सके। तो शुरू करते हैं वीडियो को, चलते हैं इंदौर मंडी की तरफ, देख लेते हैं आज के आवक की जानकारी। आवक में आलू की अगर मैं बात करूं तो 50 से 60 हज़ार कट्टे की आवक देखने को मिली है। वहीं अगर मैं बात करूं लहसुन की तो पचपन हज़ार कट्टे की आवक देखने को मिली है हमें लहसुन की। सुबह जो आवक थी उससे डेढ़ी आवक हो चुकी है लहसुन में। वहीं अगर हम बात करें प्याज की तो पैंतीस हज़ार कट्टे की आवक देखने को मिली है हमें प्याज में। अब बात कर लेते हैं इन तीनों जिनसों के भाव की। सबसे पहले शुरुआत करते हैं आलू की। आलू अगर किसान मित्रों, मैं एक जानकारी दे देना चाहता हूं, अगर आप आलू इंदौर मंडी में लेके जा रहे हैं, आलू प्याज लहसुन, तो पटेल आलू भंडार के नाम से दुकान है, दुकान नंबर है छिहत्तर, यानी सेवेंटी सिक्स नंबर की दुकान है। आप जाइए, आपको बहुत अच्छा रेट मिलेगा। अगर आप मध्य प्रदेश से किसान हैं तो आप इंदौर मंडी में अगर प्याज लहसुन और आलू लेके जा रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट आपको बहुत अच्छा दाम मिलने वाला है। सेवेंटी सिक्स छिहत्तर नंबर दुकान, पटेल आलू भंडार। उसके बाद नंबर आता है प्याज। अगर आप लेके जा रहे हैं तो प्याज आप 105 नंबर दुकान पे भी लेके जा सकते हैं, वहाँ पे भी आपको प्याज का रेट अच्छा मिल सकता है। वहीं आप 71 पे भी लेके जा सकते हैं, जो जिन्होंने अभी अपना यूट्यूब चैनल चालू किया है कपिल देव के नाम से, उनके यहाँ पे लेके जा सकते हैं। उनके यहाँ का जो रेट है वो भी अच्छा मिलेगा आपको। तो ये तीन दुकान मैंने आपको बता दी है, तीनों पे आप लेके जा सकते हैं। और एक दुकान मैं आपको और बता देता हूँ, 104 नंबर की दुकान है, वहाँ पे भी आप जा सकते हैं, वहाँ पे भी आपको रेट अच्छा मिलेगा। भारत सिंह जी की दुकान है, तो आप वहाँ पे भी जा सकते हैं। लेकिन सबसे बेस्ट आपको अगर भाव कहीं मिलेगा तो वो 76 पटेल आलू भंडार पे। तो शुरू करते हैं वीडियो को और देख लेते हैं आज पटेल आलू भंडार ने आलू किस रेट का बेचा है। तो पटेल आलू भंडार में आज का जो आलू का भाव निकल कर आया है वो चौदह रुपये है। ऊपर में ज्योति बेस्ट क्वालिटी का गुल्ला बिका है दो रुपये से लगा के सात रुपये, पोखरा सुपर सिक्स बिका है चार रुपये से लगा के आठ रुपये, एटीएल सोना चिप्स और एलआर बिका है छः रुपये से लगा के ग्यारह रुपये। वहीं ज्योति का जो बेस्ट क्वालिटी का माल है वो बिका है दस रुपये से लगा के चौदह रुपये तक पटेल आलू भंडार पे। वहीं बात कर लेते हैं प्याज की।
प्याज ऊपर में टॉप क्वालिटी की अगर मैं बात करूं तो दो हज़ार इक्कीस सौ रुपये का रेट है। एक लोट पूरे मंडी में बाईस सौ रुपये का बिका है और वो एक सौ पाँच नंबर दुकान ने खरीदा है। इक्कीस सौ रुपये तक हमारे पटेल आलू भंडार ने भी खूब बल्क में माल खरीदे हैं प्याज के। इक्कीस सौ पचास का एक लाट पटेल आलू भंडार ने खरीदा है। बात कर लेते हैं सीरियल वाइज प्याज की, तो पचास रुपये से लगा के दो सौ रुपये प्रति कट्टे के हिसाब से छाटन बिका है। वहीं अगर बात करें गोल्टी की तो दो सौ रुपये से लगा के चार सौ रुपये प्रति कट्टे के हिसाब से गोल्टी बिकी है। अगर बात करें हम गोल्टा की तो आठ सौ रुपये से लगा के बारह सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से गोल्टा बिका है। और लड्डू प्याज की अगर बात करें तो बारह सौ रुपये से लगा के चौदह सौ रुपये। वहीं अगर बात करें हम डबल पत्ती लाल प्याज की, जो बेस्ट क्वालिटी का प्याज होता है मध्य प्रदेश का, वो बिक रहा है इंदौर मंडी में चौदह सौ रुपये से लगा के अट्ठारह सौ रुपये। अब बात करते हैं वीआईपी एक्स्ट्रा प्याज की, मध्य प्रदेश के प्याज की, वो बिक रहा है अट्ठारह सौ रुपये से लगा के उन्नीस सौ साढ़े उन्नीस सौ रुपये। अब बात करते हैं खंडवा, नासिक, महाराष्ट्र, चांदवाड़ साइड का जो प्याज आता है इंदौर मंडी में, उसका जो रेट है वो है सोलह सौ रुपये से लगा के बाईस सौ रुपये तक। एक आध लाख बाईस सौ रुपये बिका है, एक आध लाख तेईस सौ रुपये का बिका है। बाकी पूरी मंडी इक्कीस सौ रुपये के अंदर अंदर है प्याज की। तो ये प्याज की जानकारी मैंने आपको दे दी। बात कर लेते हैं लहसुन की। लहसुन, पुरानी लहसुन का मार्केट खत्म हो चुका है, पचास रुपये प्रति कट्टे से लगाकर एक हज़ार रुपये प्रति क्विंटल। वहीं बात करते हैं नई लहसुन, देसी लहसुन की, तो पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल से तीन हज़ार रुपये, बत्तीस सौ रुपये का लास्ट पोजीशन है देसी लहसुन का। बेस्ट क्वालिटी का अगर आपकी लहसुन है तो बत्तीस सौ रुपये। बात करते हैं ऊटी लहसुन की, तो ऊटी लहसुन एक हज़ार रुपये से लगा के चार हज़ार रुपये जो कच्चे माल, कच्चा माल निकल कर आ रहा है उसका, और जो बेस्ट क्वालिटी की पक, पकी हुई ऊटी लहसुन अगर है आपकी तो वो बिक रही है तीन हज़ार रुपये से लगा के अट्ठावन सौ रुपये। आज भी अट्ठावन सौ रुपये का एक नोट बिका है इंदौर की चौइत्रा मंडी में। और पचपन सौ रुपये तक हमारे सेवेंटी सिक्स पटेल आलू भंडार ने भी खरीदी है लहसुन, सॉरी फिफ्टी सिक्स में, यानी कि पाँच हज़ार छः सौ रुपये में ऊटी लहसुन का एक लॉट। तो ये थी जानकारी किसान मित्रों इंदौर की चौइत्रा मंडी की। अब बात कर लेते हैं प्याज का डाउन होना किस कारण से डाउन हो रहा है। उसका मेन कारण है गुजरात की महुआ मंडी में बहुत ज़्यादा मात्रा में आवक बढ़ चुकी है। वहीं अगर बात करें तो महाराष्ट्र नासिक साइड में बहुत ज़्यादा आवक हो चुकी है प्याज की। अब और एक और जा, जानकारी मैं दे देता हूं आपको। हमारा जो पश्चिम बंगाल में सुख सागर करके एक एरिया है, उस जगह पे जो प्रोडक्शन निकल कर आया है प्याज का वो बहुत खतरनाक है, बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रोडक्शन निकला है और उसी कारण से, मेन कारण तो वही है, उसी कारण से प्याज का भाव भाव जो है नीचे डाउन हुआ है। और एक और सबसे बड़ा कारण है रूस और यूक्रेन की जो लड़ाई चल रही है, युद्ध चल रहा है, उस कारण से जो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का है जो सिस्टम है, सप्लाई चेन है, पूरी तरीके से ठप पड़ा हुआ है, बंद पड़ा हुआ है। उस कारण से भी जो प्याज है वो नीचे के ऊंधे मुँह गिर चुका है। तो अगर ये युद्ध थमा तो प्याज हम सोच सकते हैं कि दो चार रुपये ऊपर आ सकता है। लेकिन आपने देखा होगा जहां प्याज पच्चीस सौ, छब्बीस सौ, सत्ताईस सौ रुपये, तीन हज़ार रुपये चल रहा था, पच्चीस सौ पर आया, पच्चीस सौ से दो हज़ार पर आया और दो हज़ार से अभी पंद्रह सौ एक हज़ार रुपये से लगा के दो हज़ार रुपये के बीच का माल बिक रहा है। अगर मैं बल्क की अगर बात करूं तो दस रुपये से लगा के बीस रुपये, अट्ठारह रुपये, बीस रुपये तक प्याज का जो दाम है वो बिक रहा है अभी इन मंडी में, ऑल मंडी में। दिल्ली की मंडी की अगर मैं बात करूं तो दिल्ली मंडी में पच्चीस रुपये, छब्बीस रुपये से ऊपर प्याज का भाव आज की तारीख में नहीं बिक रहा है। तो ये थी जानकारी इंदौर की चौइत्रा मंडी की। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर कोई प्रॉब्लम आई हो या कुछ दिक्कतें आई हो वीडियो में तो कमेंट कीजिए, और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तब भी आप कमेंट कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करें बगैर बाहर ना जाएं। एक छोटा सा निवेदन और है, मैंने एक सेकंड चैनल मेरा चालू किया है जिसका नाम है Dewdavlog। अगर आप उसे देखना चाहें, उस चैनल में देखना चाहें, ब्लॉगिंग चैनल है, ब्लॉगिंग के अगर आपको शौकीन है अगर ब्लॉगिंग के आप, तो आप उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और उसमें मैं अभी आने वाले समय में खेतीबाड़ी के संबंधित भी इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेटिव जो वीडियो रहेंगे वो उसमें डालूंगा। सभी किसान मित्रों का धन्यवाद। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।